नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Smartstock Traders मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे कि lumsum और SIP कौन सा बेटर है ईटीएफ में। ठीक है, lumsum करें कि SIP करें, क्या करें क्या नहीं करें, ये सवाल सबसे ज़्यादा परेशान करता है। तो इसको आज हम लोग डिस्कस करेंगे। डिस्कस करने से पहले हमेशा की तरह एक ईटीएफ का छोटा सा ट्रेडिंग कोर्स है, जो लोग करना चाहते हैं 6201514820 नंबर पे व्हाट्सअप करके हाई हेलो लिख के इंक्वायरी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, कोर्स इसको स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना समय गवाए हुए। मुझे आए दिन कमेंट्स आते रहते हैं और कॉल आते हैं कि सर lumsum करें कि SIP करें, कौन सा बेटर होगा और कौन से ईटीएफ में करें। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, मैं दोनों चीज़ें दो पार्ट में वीडियो को बोलने वाला हूँ। सबसे पहले कि lumsum और SIP कौन सा बेटर है, मैं आपको कंपैरिजन करके दिखा दूंगा, और दूसरा ये कि कौन से ईटीएफ में हम लोग lumsum करें और SIP करें, और मैं अपना ओपिनियन भी आपको देने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं lumsum से। सबसे पहले lumsum क्या होता है। lumsum वो अमाउंट होता है कि जो आप एक बार में मार्केट में डाल देते हैं। सपोज कीजिए कि आपके पास 5 लाख रुपया पड़ा हुआ है और 5 लाख रुपया आपने निफ्टी में डाल दिया, ठीक है, और आपने फिर वेट किया 10 साल 15 साल, तो आपका जो मैच्योरिटी होगा उस पर आप अपना प्रॉफिट लेकर के जाएंगे। ये हो गया lumsum इन्वेस्टमेंट। आप देखेंगे कि देखिए, इसका सबसे बड़ा चीज़ ये है कि अगर आपको lumsum करना है तो मिनिमम 10 इयर्स का टाइम लेकर के आपको चलना पड़ेगा। 10 साल से पहले आप lumsum को अगर ब्रेक करेंगे तो कई मामलों में आपको घाटा हो सकता है। आज की बात करें दोस्तों तो आज निफ्टी खड़ा है अपना 24,000 पे खड़ा हुआ है, ठीक है। आप बोलेंगे कि ये ईयर हाई पे था, तो कभी 12,000 पे भी था, वो भी ईयर हाई था, कभी 5,000 पे था, वो भी ईयर हाई था, कभी 2,000 भी ईयर हाई था। तो lumsum अगर करना है 10 साल के लिए तो इतना सोचना नहीं है, आपको सीधा इन्वेस्टमेंट कर देनी है और मनी वही मनी डालना है lumsum में जो कि आपको बिल्कुल भी रिक्वायर्ड नहीं हो 10 या 15 साल के लिए, ठीक है। ये नहीं कि अभी आप डाल दो और आप सोचो कि अगले साल निकाल लूँगा। आपने देखा कि आज मार्केट कैसे क्रैश हुआ, एक ही दिन में निफ्टी 3% गिर गया, फ्राइडे को भी क्रैश हुआ था, अभी क्रैश की संभावना कल परसों भी बनी हुई है। तो कभी भी बाज़ार में lumsum इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि मिनिमम 10 इयर्स के लिए आना ही आना है।
अब बात कर लेते हैं SIP की। तो SIP जो है दोस्तों, वो आप किसी भी पॉइंट पे कभी भी आप SIP स्टार्ट कर सकते हो। SIP करने के लिए ऐसा कोई भी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। मान लीजिए कि आपने अभी SIP आपने परचेज़ किया और SIP का जो एनएवी है वो गिर गया अगले महीने में, तो आप सस्ता खरीद लोगे, या अगले महीने बढ़ गया तो आप महंगा खरीद लोगे। ठीक है, ये सिलसिला आपका चलता रहेगा। SIP अगर आप करते हैं तो आपको बस एक चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो है डिसिप्लिन रहना। डिसिप्लिन सबसे ज़्यादा मस्ट है SIP में। अगर हम मान लीजिए टेन थाउजेंड का SIP करते हैं तो हम हर हर प्राइस पे बाई कर रहे हैं फॉर टेन ईयर्स। ठीक है, अब एक कंपैरिजन मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने दस साल का एक कंपैरिजन बनाया हुआ है जो कि आपका lumsum और SIP का कंपैरिजन है। दोनों में मैंने इन्वेस्टमेंट अमाउंट पाँच लाख का लिया है ताकि कंपेयर अच्छे से हो सके, बराबर करके लिया है बिल्कुल। अगर आप देखोगे फाइव लाख रुपये हमने लगाया टेन ईयर्स के लिए, ठीक है, और हमको पंद्रह परसेंट का अगर रिटर्न मिले तो हो गया बीस लाख रुपया। दस सालों में पाँच लाख रुपया बन गया आपका बीस लाख रुपया। अगर यही चीज़ हमने SIP मोड में पाँच लाख इन्वेस्ट किया तो फोर्टी टू हंड्रेड हमने हर महीने डाले, दस सालों तक डाला, टाइम पीरियड सेम है, डिसिप्लिन वही है, सी ए जी आर जो है वो पंद्रह परसेंट का है, तो इसमें बना आपका ग्यारह लाख सत्तर हज़ार रुपया बना। अब आप ध्यान से सोचिए कि आप बोलेंगे कि सर lumsum तो ज़्यादा दे रहा है, ठीक है, lumsum पाँच लाख आपने इन्वेस्ट किया तो बीस लाख रुपया बना दिया, बट आप ये भी तो सोचो कि हर किसी के पास में पाँच लाख रुपये होता नहीं है इन्वेस्ट करने के लिए। गरीब से गरीब आदमी अगर थोड़ी शिद्दत से के साथ में डिसिप्लिन मेंटेन करके अपना मेहनत करे तो बयालीस सौ रुपया हर महीने लेकिन इन्वेस्ट कर सकता है, और वो भी ग्यारह लाख सत्तर हज़ार प्राप्त कर सकता है, जो कि काफ़ी एक हैंडसम अमाउंट है। अगर आप मेरा ओपिनियन पूछोगे तो मैं आपको ये बोलूँगा कि आप कॉम्बिनेशन पैटर्न को यूज़ कीजिए किसी भी पॉइंट पे, किसी भी क्षेत्र में, ठीक है, जो आपको ETF सबसे बेस्ट लगता है वो भी डिस्कस करेंगे कौन सा है। आप SIP सबसे पहले स्टार्ट कर दीजिए, SIP स्टार्ट कर दीजिए। जो भी आपका सैलरी है उसका ट्वेंटी परसेंट आप कोशिश कीजिए कि आप SIP में डाल दें। फिर जब जब मार्केट आपको अपॉर्चुनिटी देगी तो आप जो है मार्केट फॉल पे lumsum ऐड करना, तो इसका जो रिजल्ट आएगा वो एक डेडली कॉम्बिनेशन बनेगा, जो कि रिजल्ट्स बहुत ही अच्छे आने वाले हैं। इसमें क्या होगा कि आप SIP का भी मज़ा ले लोगे और आपका जो lumsum अमाउंट भी काफ़ी बेटर होने वाला है, क्योंकि आपने हर मार्केट की गिरावट में उसको ऐड किया है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं second part of the video. अब आप पूछोगे कि सर हम किस में करें, तो मैं आपको सिंपल सा एक बताऊंगा, बहुत ही सिंपल है कि अगर आपको 10 से 15 सालों के लिए आना है तो आप स्मॉल कैप और मिड कैप को आप प्रेफर कीजिए। स्मॉल कैप मिड कैप मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये इंडेक्स ऐसे हैं जो आगे जाके लार्ज कैप में कन्वर्ट होंगे, इसमें कोई आपको हेडेक नहीं लेनी है। और मान लीजिए आपने स्मॉल कैप का एक इंडेक्स है अपना 250 और मिड कैप का है 100 का इंडेक्स है, इसमें से कोई एक आधी कंपनी डूबती भी है तो वो एसेट मैनेजमेंट और सेबी जो है वो नेक्स्ट कंपनी को इसमें डाल देती है। इसका रिव्यू हर छः महीने पे चलता रहता है, तो कभी भी आपको जो है निश्चिंत होकर के आपको बस इसमें इन्वेस्टमेंट करना है। जितना बाज़ार गिरेगा उतना आपको परचेज़ करना है। अगर बात करते हैं दोस्तों इनके परफॉर्मेंस की, तो 250 ETF 2023 में ही लॉन्च हुआ है, ठीक है। इसका आप देखोगे कि Mutual Fund पहले से था, लेकिन ETF की बात करते हैं तो ETF 2023 में लॉन्च हुआ है और 2023 से इसने ऑलरेडी पैसे को आपके डबल कर दिया है। 57 एक ही साल में 57.60% का इसमें रिटर्न है, ठीक है। तो दो साल होने को हैं, तो 2023 पूरा फरवरी में लॉन्च हुआ था और 24 का मिड हम लोग हो चुके हैं, तो 80-90% इसने ऑलरेडी दे दिया है आपको रिटर्न। दूसरा जो आता है बहुत ही बेहतरीन एक ETF है, वो है मिड कैप का MOM 100, ठीक है। ये 2011 में लॉन्च हुआ था। इसने सिंस इंसेप्शन जो है अभी तक आपको 16.50% का रिटर्न दिया है। क्योंकि मिड कैप है तो मिड कैप कंपनीज काफ़ी अच्छा ग्रोथ करती हैं, बावजूद इसके कि लगातार इसमें गिरावट हुई और कई बार क्रैश हुआ, इसके बावजूद आप देखोगे कि 16.50 का रिटर्न इसमें दिखाई दे रहा है सिंस इंसेप्शन। और हम सबका फेवरेट है niftybees, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, इसमें भी आप कर सकते हैं। तो 2001 में niftybees स्टार्ट हुआ था दोस्तों, ऑलरेडी इसको 23 इयर्स कंप्लीट हो चुके हैं। और 23 इयर्स का अगर आप लगातार CAGR देखोगे तो 16.10 का CAGR है, जो कि बहुत अच्छा है। मैं हमेशा बोलता हूं आपको कि आपको उम्मीद सिर्फ 15 ही परसेंट का रखना है, कम से कम उम्मीद रखो, ज़्यादा मिल जाए तो किस्मत आपकी है। और आपको एक बात पता होना चाहिए कि लंबे समय में 1-2% का CAGR बढ़ जाए तो आपका मैच्योरिटी अमाउंट को डबल करने की पावर रखता है। इस बात को आप कभी नहीं भूलिएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो के लिए मेरे चैनल का बेल नोटिफिकेशन ऑन करके रखिए। मिलते हैं अगले किसी नॉलेजफुल वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care friends.